उच्च गती अभ्यास खंड टू प्रतिलेखन संख्या 45 वच 46 गती 80 सब्द प्रति मिनट डिक्टेशन सुरू होने में समय सेश है पांच सेकंड रेडी अन स्टार्ट महोदे हिंदी चीर काल से ऐसी भासा रही है जिसने सब्दो का उनके भिन देश अथवा भासा में उद्गम होने के कारण बहिसकार नहीं किया सच पूछिए तो सभी जीती जागती भासाओं का यह एक गुन है कि वे अपने सब्द भंडार को बढ़ाने में हिचकती नहीं चाहे सब्द किसी भी उद्गम के हों उन पर अन भासाओं का परभाव पड़े बिना नहीं रह सकता क्योंकि सभी जीती जागती भासाओं में आदान प्रदान होता ही रहता है इसलिए जब हम हिंदी को भारत के लिए एक सार्व भौम भासा बनाना चाहते हैं तो प्रादेशिक भासाओं के सब्दों और मुहाबरों के लिए भी द्वार खुला रखना चाहिए मैंने ऐसे कई लोगों के लेख देखे हैं जो हिंदी भासी नहीं हैं और जिन्होंने हिंदी का अभ्यास राष्टिये कामों के लिए ही किया है उनके लेखों में कुछ ऐसे सब्द और मुहाबरे देखने में आये हैं जो अर्थ तो अस्पष्ट कर देते हैं पर आधुनिक हिंदी में प्रचलित नहीं हैं अन्भासा भासी ऐसे सब्दों और मुहाबरों को अक्सर व्यभार में लाया करेंगे और हम हिंदी भासीयों को उनका स्वागत करना चाहिए ना की बहिसकार हिंदी सच्चे अर्थ में राष्ट भासा तभी होगी जब भारत के सभी निवासी इसके साथ प्रेम करने लगेंगे और इसकी उन्नती में अपना गौरव मानने लगेंगे यह भाबना तभी उत्पन और परिपूष्ट हो सकती है जब वे यह समझने लगें कि हिंदी में कुछ उनकी भी अपनी देन है और हिंदी पर उनका भी कुछ अधिकार है मैं समझता हूँ कि हमें इस भावना का स्वागत करना चाहिए और इससे डरना नहीं चाहिए मैं तो यह भी मानता हूँ कि कहीं कहीं हमारे व्याकरन पर भी अहिंदी भासियों का प्रभाव पड़ेगा और हमको उससे भी नहीं डरना चाहिए इसलिए मैं चाहता हूँ कि हिंदी भासी और हिंदी संस्थाएं निस्प्री भाव से हिंदी की स्री वृद्धी में लग जाएं जिससे अन्वासा भासी भी उसके विभीन परकार के सहित्त से परिचय पाने के लिए उसे सीखना आवस्यक समझे जिस परकार आज कोई भी विद्वान अधूनिक बिज्ञान से परिचय प्राप्त करने के लिए उयोपिये भासाओं का अध्ययन करना आवस्यक समझता है यदि केवल काब अथवा ललित कला संबंधी गरंत ही इरोपिये भासाओं में होते तो हमको उन भासाओं को सीखने की सायद आवसकता भी ना होती पर विज्ञान से परिचय प्राप्त करने के लिए उन भासाओं का जानना अनिवार्ज हो गया है उसी परकार हिंदी भी इतनी समरिद होनी चाहिए कि आधूनिक बिद्यायों को प्राप्त करने के लिए उसका जानना केवल परियाप्त ही नहीं आवस्यक भी हो जाए तथा इस भासा में मौलिक गरंत भी लिखे जाए जिनको पढ़ने के लिए आहिंदी भासियों के लिए हिंदी सीखना अवस्यक हो जाए जितनी बड़ी संख्या हिंदी जानने वालों की है उतनी बड़ी संख्या संसार की दो तिन भासाओं के बोलने वालों की है इसलिए यदि इतने लोगों में यह भाबना उत्पन हो जाए कि वे हिंदी को संसार की भासाओं में समुचित अस्थान उपलब्ध कराना चाहते हैं तो हिंदी का गाउरब बढ़ेगा आदर्निय महोदय हिंदी के लिए यह अवस्य ही गौरब का विसय है कि उसे भारतिय संबिधान ने अखिल भारतिय भासा का अस्थान दिया है इससे हिंदी भासियों और हिंदी से संबंध रखने वाली सभी संस्थाओं का दाईत्व बहुत बढ़ गया है संबिधान में हिंदी को यह उचा अस्थान दिये जाने का विसेश कारण यह था कि इसके जानने और बोलने वालों की संख्या भारत की दूसरी भासाओं के जानने वालों से कहीं अधिक है उन भासाओं का भी अपना गौरबपुर्ण सहित्य है और उनके बोलने वाले अपनी भासाओं के साथ प्रेम रखते हैं और उन पर गर्व करते हैं इसलिए सभी ने हिंदी को जब वह अस्थान दिया है तो यह समझ कर नहीं कि उनकी अपनी भासा किसी बात में कम है पर यह समझ कर की राष्टिये काम के लिए हिंदी का ही प्रचार और प्रसार सुगम और सुलब होगा हिंदी को अखिल भारतिये कामों के लिए प्रधानता देते हुए प्रादेशिक भासाओं को यहां के कामों के लिए प्रधानता दी गई है इसलिए यह अनिवार्ज है कि जहां हिंदी का प्रचार हो वहां प्रादेशिक कामों के लिए अस्थानिये भासाओं को भी प्रोशाहन दिया जाए और वे अपने सिमित छेत्र में अपना काम सुचारू रूप से करें सायद यह कहना भी अनूचित ना होगा कि हिंदी भासी राज्यों में तो हिंदी का वही अस्थान होगा जो किसी भी प्रादेशिक भासा का उसके अपने राज्य में पर अन्य भासा भासी राज्यों में सिमित काम और अखिल भारतिये छेत्र में प्राया सभी काम हिंदी द्वारा किये जाएंगे हिंदी भासीयों का प्रियत्र यह होना चाहिए कि अहिंदी भासीयों ने जिस सदभावना से हिंदी को राश्टिये कामों के लिए अस्थान दिया है उसी सदभावना के साथ वे हिंदी के प्रचार में ततपर हों हिंदी को किसी भी प्रादेशिक भासा से होड नहीं है सच पूछिये तो हिंदी भासीयों को अन प्रादेशिक भासाओं का पोसक और समर्थक होना चाहिए जिस प्रकार अहिंदी भासी हिंदी के पोसक और समर्थक होना चाहते हैं हिंदी भासियों के ब्यवार और आचरन से यदी कहीं भूल से भी यह अभासित हुआ की हिंदी अनस सभी भासाओं से अधिक समर्थ अधिक परिपुष्ट सहित्य वाली या प्राचीन तथा नवीन विचारों और भावों को व्यक्त करने में अधिक सक्ति साली भासा है और इसलिए इसको अधिकार है की अखिल भारतिये राष्टिये कामों के लिए यह राष्ट भासा मानी जाए तो इसका फल यह होगा की अन भासा भासी हिंदी के प्रती इरसिया करने लगेंगे और जो संबिधान चाहता है वह काम पूरा नहीं हो सकेगा और हिंदी उस अस्थान को प्राप्त नहीं कर सकेगी जो संबिधान ने उसे देने का निश्य किया है दुसरे सब्दों में हमें हिंदी का प्रचार नमरता पुर्वक करना चाहिए मुझे यह कहते हुए बड़ा हर्स होता है कि इस दिशा में नागरी प्रचारनी सभा का दिरिष्टी कोन सदा से ब्यापक और उदार रहा है सभा के पदाधिकारियों तथा काज करताओं ने सदा ही अन भारतिये भासाओं का समुचित आदर किया यह सभा की परंपराओं के अनुकूल ही है कि हीरक जयनती के उपलच्छ में एक प्रकासन योजना बनाई गई है स्टॉप